स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plant and planters में आप लोगों का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी लोगों को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। और दोस्तों, जैसे अपन ने लास्ट वीडियोस में डिस्कस किया था कि अडेनियम को हैंग कैसे करना है, उसके बारे में हमने वीडियो बनाए थे। तो दोस्तों, सबसे पहले जो बात है, कुछ कमेंट्स आए थे मेरे पास जिसमें पूछा गया था कि सर अगर ग्रोथ आ रही है तो क्या करें, और फ्लावर आ रहे हैं या सीड पॉड आ रहे हैं तो क्या करें, हम लोग अडेनियम हैंग करें नहीं करें, इसी बारे में आज का वीडियो है। तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियोस आपको पसंद आते हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो दोस्तों, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ऐसा नहीं कि सारे अडेनियम जितने भी हैं आपके सारे आपको हैंग करने की नीड है। आपको लगता है कि जिनकी प्रायोरिटी है, जैसे अपन ने शेड्यूल बनाने वाले वीडियो में बताया था कि अपन शेड्यूल कैसे करें कि कौन से अडेनियम को पहले अपने को हैंग करना है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है दोस्तों कि अगर प्लांट के ऊपर सफिशिएंट पत्तियां हैं, फ्लावर हैं और प्लांट अच्छा ग्रो कर रहा है तो उसको नीड नहीं है कि आप उसको डिस्टर्ब करें। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि उसी को अपने को हैंग करना है सबसे पहले प्रायोरिटी पे। तो सबसे पहले हम लोगों को उसी को हैंग करना है जिसके अंदर पानी जो है बहुत ज़्यादा रुक जा रहा है। जैसे इस पॉट में आप देख पा रहे होंगे बहुत ज़्यादा जो है ना ऐसे कीचड़ कीचड़ सा हो गया है और ये सूख नहीं रहा है। कुछ तो इधर के कपड़े सुखाते हैं हम लोग तो उसका भी पानी इनमें जाता है। और दूसरा जो है कुछ में मीडिया इस तरीके का हो जाता है, क्योंकि हर समय अपन जो है ऐसा नहीं है कि एक जैसा ही मीडिया अपन बनाते हैं, कई बार अर्जेंट में अपने पास जो भी अवेलेबल होता है उस हिसाब से भी अपन जो है अडेनियम को ग्रो कर लेते हैं। तो इसके अंदर जो है पानी बहुत ज़्यादा रुक रहा है। दूसरा डीप पॉट्स हैं, गहरे पॉट्स हैं, तो इस वजह से भी जो है इसमें पानी रुकने की परेशानी जो है ज़्यादा आ रही है। दूसरा मीडिया जो है वेल ड्रेन नहीं है इसके अंदर, तो अपने को फर्स्ट प्रायोरिटी तो यही है कि उनको अपन आपके पास जो भी अडेनियम हो जिनके ऊपर पत्तियां नहीं हो, नई ग्रोथ नहीं आ रही हो, सीड पॉड नहीं हो, या फ्लावरिंग, बहुत से लोगों की फ्लावरिंग भी हो रही है, तो जिस पे फ्लावर नहीं है उनको आपको हैंग करना है। ऐसा नहीं कि ये नियम सभी अडेनियम्स के लिए लागू होता है कि आपके पास जितने भी अडेनियम हैं आप उन सभी को जो है हैंग कर दें। तो मैंने जो दोस्तों अभी कुछ अडेनियम खाली किए हैं वो सारे वही अडेनियम हैं जिनके ऊपर जो है या तो ये बहुत गहरे प्लास्टिक पॉट्स में है, क्योंकि बहुत गहरे होने से क्या होता है दोस्तों, अपने को अंदाज़ा ही नहीं रहता है, नीचे इतनी ज़्यादा इसके अंदर पानी भरा रहता है, नमी ज़्यादा रहती है और डैमेज रूट्स की भी पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। जो खुले मुंह के पॉट्स होते हैं, जैसे इस तरीके के जो होते हैं, जैसे मैं हमेशा आपको बताता हूँ टब शेप के जो पॉट्स होते हैं, उसके ऊपर क्या होता है, सरफेस एरिया काफ़ी होता है, जिसकी वजह से जो है उसका जो एक्सेस मॉइस्चर है वो ड्राई आउट होता रहता है और भरा हुआ नहीं रहता। जबकि इन पॉट्स में क्या है, जैसे गहराई ज़्यादा है तो जो नीचे तक जो है पानी इनके अंदर भरे रहने की समस्या रहती है। और दोस्तों अगर आप हैंग नहीं भी कर रहे हैं तो अपने एडेनियम्स को एग्जामिन ज़रूर करते रहिए, क्योंकि ये थोड़ा सा सेंसिटिव टाइम रहता है सर्दियों में। अभी जैसे मैंने एक ये पॉट उठाया था तो इसके अंदर जो ब्रांच है ये आप देख रहे होगे, ये ब्रांच इधर से मर रही है, तो अपने को ऐसी ब्रांचेस को ज़रूर ज़रूर काट देना। अच्छी स्टरलाइज ब्लेड लेनी है और चेक कर लेना है कि जैसे कहाँ तक भी जो है ये ख़राब हो रही है। तो अपने को जो अच्छी तरह देख के और इसके ऊपर जो है एंटी फंगल अपने को लगा देना अच्छी तरह, अगर आप इसको जो है हैंग नहीं भी कर रहे हैं तो इसको अपन हैंग करेंगे वैसे एक दो दिन में। पर ये मेरे को ब्रांच दिखी तो मैं सोचा आप लोगों को बता दूं कि काफ़ी सारे एडेनियम्स में जो है ऐसी मरी हुई ब्रांच अगर है तो उसको अपने को तुरंत गति से हटा देना है। और आपको मैं और दिखा देता हूँ, अभी जैसे मैंने कुछ एक अडेनियम्स जो है और जो है तो दोस्तों कुछ एक जो है ये आज मैंने और वापस जो है हैंग करने के लिए निकाल के रखे हैं। ये मैं आपको पीछे दिखा दूँ, मेरे पास जो पॉट्स थे ये इस तरीके के पॉट्स जो हैं भी हैं गहरे हैं और जिनमें जो है मीडिया सूख नहीं रहा है, उन्हीं पॉट्स का जो है मैंने खाली किया है फर्स्ट प्रायोरिटी पे। और इनको अपने को क्या प्रोसेस करना है, जैसे आप देख भी रहे हो कुछ में बर्ड्स भी आ रही हैं, कुछ के अंदर जो है ग्रोथ भी है अभी, पर जो अपन नई ग्रोथ की बात करते हैं वो नई ग्रोथ नहीं है इनके अंदर। जैसे इसके अंदर फ्लावर भी हैं तो उनकी जो स्थिति इतनी सुंदर नहीं है। तो अपने को क्या है कि फर्स्ट प्रायोरिटी जो अपने को देनी है वो अपने अडेनियम की सेफ्टी को देनी है। ऐसा नहीं कि फ्लावरिंग नहीं होगी बाद में या अपना प्लांट जो है बाद में ग्रो नहीं करेगा। तो फर्स्ट प्रायोरिटी अपने को अपने प्लांट्स को देनी है। अच्छी तरह एग्जामिन करें, जैसे मैंने पहले भी वीडियो में बताया था। अब जैसे इसके अंदर ये देख रहे होंगे आप, ये जो है इस तरीके की डेड रूट्स को अपने को तुरंत कट कर देना है, जिससे जो है अंदर जो प्लांट के अंदर आगे चल के इन्फेक्शन फैले नहीं। तो इस तरीके के रूट्स को काटिए, काट के अच्छी तरह चेक करिए। बस यही समस्या होती है कि जो आगे चल के आप नहीं ध्यान देते हैं। ये देखिए जैसे ये वाली जो रूट्स हैं, इस तरीके का जो मैटर है ये ये जो आगे चल के जो है आपके अच्छे खासे अडेनियम को डैमेज कर देती हैं। तो इस तरीके से मैं आज सभी को चेक करूंगा। फिर इनको जैसे पिछले वीडियो में मैंने बताया भी था कि डुबो के रखेंगे अपन एंटी फंगल वाले लिक्विड में, और उसके बाद में जो है इनके ऊपर पेस्ट जैसा लगा करके और अपन हैंग कर देंगे। अब दोस्तों बात ये आती है, मैंने एक चीज़ और नोटिस करी कि अगर आपके पास हैंग करने की सफिशेंट जगह नहीं है तो आप कोई भी ऐसी छाया वाली जगह पे कोई भी टेबल बिछा करके उस पर दो तीन अखबार बिछाइए, अखबार बिछा के इनको आप जो है उसके ऊपर फैला दीजिए अच्छी तरह। और एक चीज़ दोस्तों बहुत ध्यान रखने वाली है कि इनके ऊपर की जो पत्तियां हैं, पत्तियां अपने को ज़रूर ज़रूर हटा देनी है, क्योंकि पत्तियां जो अगर लगी रहेंगी तो इनको जो है ड्राई आउट होने में बहुत जल्दी जल्दी ये जो है प्लांट का मॉइस्चर ड्राई आउट हो जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही, और आपकी जो भी अडेनियम्स हैं उस पर आप प्रोसीजर कीजिए, जिनमें अच्छी ग्रोथ है उनकी नीड नहीं है प्रोसेस कुछ भी करने की। तो दोस्तों एक बार वापस आप लोगों को हैप्पी न्यू ईयर, और बढ़िया अडेनियम ग्रो कीजिए, थोड़ी थोड़ी सी केयर आप करेंगे तो अडेनियम बहुत सुंदर और अच्छे आपके ग्रो करेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar planter planters आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।